आज मैं ये प्लेन अनस्टिच Kurti के ऊपर पेंट करने वाली हूँ।
हेलो एवरीवन, मैं हूँ Rimi. अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।
तो सबसे पहले आप ड्रेस के नीचे इस तरीके की कार्डबोर्ड यूज़ कर सकते हैं। कार्डबोर्ड नहीं, सॉरी, ये आर्ट पेपर यूज़ कर सकते हैं, न्यूज़पेपर मत यूज़ करें। ये देखिए कार्डबोर्ड मैंने कितनी बार यूज़ कर चुकी हूँ दोनों साइड पे, तो इसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। या फिर आप फ्रेम का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप बहुत ज़्यादा पतले टाइप का कपड़ा यूज़ करते हैं तो। तो साइड पे हमें मार्क कर लेना है। मेरी ड्रेस डार्क कलर की है, इसको इसलिए आपको नहीं, आई मीन ये नहीं आ रही है कैमरे में कि मैं कहाँ पर मार्क कर रही हूँ। तो ये देखिए मैंने ना अभी स्केल में दोनों साइड पे ही मैं मार्क कर रही हूँ क्योंकि मुझे इतना ही स्पेस चाहिए, इसलिए आप इससे थोड़ी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। बट मेरे लिए ये बहुत आसान था क्योंकि दोनों साइड पे आ, मार्क कर लेती हूँ तो बहुत इजी हो जाएगी और जल्दी भी हो जाएगी। और कलर के लिए ये थ्री डी Outliner मार्केट में बहुत इजीली मिल जाएगी। ये फेविक्रिल की है, बट आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। इसको ना ऐसे ढक्कन खोल के अब जो बॉटल की जो कलर होती है ना, acrylic color, उसको ये ये भी फेविक्रिल की है, बट आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। तो इसके अंदर ना वो कलर डाल के आप फिर से इसको बंद करके आप दोबारा इसको रिफ़िल करके यूज़ कर सकते हैं। है ना, बहुत आसान सा तरीका। तो इसलिए मैंने काफ़ी बार इसको यूज़ करती हूँ। तो ये लाइन के ऊपर हमें इस तरीके से डॉट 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 करके जाना है। मैं इतना स्पीड से भी नहीं कर रही हूँ, या स्पीड बढ़ानी है इसलिए। तो एकदम छोटी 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 करके आपको इस तरीके से करना है। अगर आपके पास ये थ्री डी Outliner नहीं है ना, कोई बात नहीं, आप ज़ीरो नंबर की राउंड ब्रश लीजिए और कोई भी मनपसंद के कलर लीजिए और इस तरीके से डॉट डॉट करके करना है आपको। बट क्या है ना, इसमें बहुत जल्दी हो जाती है और सारे ना डॉट एक जैसी होती है। हाँ, तो उसमें थोड़ी सी टाइम ज़्यादा लगती है क्योंकि आप ब्रश से जब करते हैं और इतनी छोटी छोटी वर्क, तो इसलिए अगर आपके पास है तो इसका ज़रूर यूज़ करें। ये छोटी छोटी वर्क के लिए ये बहुत अच्छे होती है। बट इसका यही प्रॉब्लम है, इसको ना जब प्रेस करने में ये आधे से ज़्यादा जब ख़त्म हो जाए तो बहुत उंगली में दर्द होती है। तो ये देखिए मैंने डॉट डॉट सारे में तो कर लिया है, अब फ्लावर बना रही हूँ इस तरीके से। बहुत आसान सा फ्लावर है, बस बस गोल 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 घुमा दीजिए, फ्लावर बन जाएगी। ये देखिए। बट ये फ्लावर करने से पहले जो जो हमने डॉट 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 करके करा है ना, उसको अच्छे से ड्राई होने दीजिए, उसके बाद ही करें, नहीं तो कलर हाथ से लग जाती है और ड्रेस तो ख़राब हो ही जाएगी, इधर उधर लग जाएगी कलर। और ये जो पेंट आपने किया है ना, ये भी एकदम ख़राब हो जाएगी। तो इसका ध्यान ज़रूर रखें, अच्छे से इसको ड्राई करें, उसके बाद ही करें। ये आ, पेंट करने के दस दस या बीस मिनट में अच्छे से ड्राई हो जाए, उसके बाद ही करें। फ़ैन भी ऑन कर दीजिए तो जल्दी सूख जाएगी।
आपने देखा कितना आसान सा डिज़ाइन है, इसको कोई भी बना सकते हैं और आप तो बिल्कुल बना सकते हैं। और कोई भी डाउट कुछ भी जानना है ना तो ज़रूर कमेंट करना, कमेंट सेक्शन पे मैं ज़रूर बता दूँगी। हाँ, एक दो दिन अगर लेट भी हो जाए कोई बात नहीं, मैं ज़रूर रिप्लाई करती हूँ और करूँगी, क्योंकि मेरे दो छोटे-छोटे बच्चे हैं, एक तो अभी थ्री मंथ्स की है, तो इसलिए अभी मैं थोड़ी बिज़ी भी, आई मीन बिज़ी नहीं but timely I mean comment की रिप्लाई नहीं दे पाती हूँ, इसलिए तो मैं ज़रूर को, कोशिश करूँगी बहुत जल्दी <laughs> रिप्लाई देने के लिए। तो ये देखिए, ये जो गैप है ना फ्लावर के अंदर, तो नेक्स्ट लाइन पे हमें यहाँ पर ही फ्लावर बनानी है, जैसे मैंने यहाँ पर किया है ना। तो ये देखिए, तो स्टेप बाय स्टेप हमें इस तरीके से ही फ्लावर बनानी है। ये देखिए मैंने कितना ऑलमोस्ट ये कंप्लीट कर चुकी हूँ। मैं बॉर्डर भी बनाऊँगी, एंड पे ज़रूर देखना। तो यहाँ पर मैं वाइट कलर ही यूज़ किया है, आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि ये फ्लावर आप दूसरे कलर से भी बना सकते हैं, पिंक, रेड, वो भी अच्छा लगेगा। फिर लिप्स को भी दूसरे कलर से बना सकते हैं, जैसे कि आपको अच्छी लगे। तो ये देखिए ऊपर की मैंने कर लिया है। अब चलते हैं बॉर्डर की तरह। तो मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा ब्रॉड नहीं बना रही हूँ, आप चाहे तो इससे भी ज़्यादा ब्रॉड बना सकते हैं। और अभी जो ब्रॉड में मैं डिज़ाइन कर रही हूँ ना, ये सेम आप स्लीव पे भी बना सकते हैं। मैं ज़्यादातर स्लीवलेस बनाती हूँ क्योंकि वो मेहनत कम होती है, इसलिए आप स्लीव में भी बना सकते हैं। तो ये जैसे कि हमने बनाई थी ना, ऐसे ही है, सिंपल वही है। আর বাঙালি হলে অবশ্যই বাংলায় কমেন্ট করতে পারো। और आपको इस डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये देखिए नेक्स्ट पे भी मैं एक लाइन छोड़ छोड़ के मैं फ्लावर बना रही हूँ। दोनों लाइन पे फ्लावर बनाऊंगी ना तो वो बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो इसको पेंट करने के बाद 24 आवर्स के लिए इसको ऐसे रख दीजिए। उसके बाद बैक साइड पे एक बार प्रेस कर लेना, बस, और कुछ नहीं करना है। उसके बाद जब भी आपको वॉश करना है तो आप हाथ से ही वॉश करें, कोई भी माइल्ड डिटर्जेंट या फिर इजी के साथ या फिर शैम्पू के साथ। तो ये देखिए मैंने बॉर्डर भी कंप्लीट कर चुकी हूँ और इसके ऊपर कभी भी आपको प्रेस नहीं करना है, कभी भी नहीं। ये कंप्लीट भी हो चुकी है, देखिए है ना बहुत खूबसूरत। इसको ज़रूर ट्राई करें। Thank you so much for watching this video. Have a very very good day. Take care. Bye bye. See you soon.